Hello everyone, welcome back to this Python tutorial series. तो इस tutorial में हम बात करने वाले हैं PyPy के बारे में, और इस tutorial में हम ये देखेंगे कि आप PyPy को कैसे विंडोज़ में इंस्टॉल कर सकते हो और हम कैसे ये चेक कर सकते हैं कि ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है कि on an average PyPy is 4.2 times faster than CPython। तो आपने अगर ये Python की tutorial सीरीज फॉलो की होगी तो मैंने इससे पहले वीडियो में ये बताया था कि Python के डिफरेंट इम्प्लीमेंटेशन होते हैं और PyPy उनमें से एक था। PyPy के अलावा भी काफ़ी सारे इम्प्लीमेंटेशन है, जैसे जाइथन हो गया आपका, CPython हो गया, CPython बाय डिफॉल्ट होता है आपका, ब्राइथन हो गया और आयरन Python हो गया। ठीक है, तो ये कुछ मेन इंपॉर्टेंट इम्प्लीमेंटेशन थे जो कि हमने लास्ट के tutorial में डिस्कस किया था। तो इस tutorial में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अगर PyPy को विंडोज में इंस्टॉल करना है तो वो आप कैसे कर सकते हैं, और दूसरी चीज में अगर आपको ये प्रूफ करना है कि ये जो PyPy है ये फास्टर होता है CPython से, तो हम timeit module की हेल्प से इसको प्रूफ करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको pypy.org पे जाना है और यहाँ पे डाउनलोड में डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा या यहाँ से भी आप क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड के सेक्शन में आपको ले आएगा। अब देखिए यहाँ पे डिफरेंट इम्प्लीमेंटेशंस हैं, आप लिनक्स पे भी कर सकते हो। मैं अभी विंडोज का एग्जाम्पल लेने जा रहा हूँ। तो विंडोज पे इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे ये डाउनलोड है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगी। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है और मैंने इसको एक्सट्रैक्ट कर लिया है। तो अगर आप जब इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपको कुछ ऐसी डायरेक्टरी मिलेगी। ठीक है, ये सारी फाइल्स यहाँ पे आ जाएंगी, आपको PyPy3 यहाँ पे मिल जाएगा और PyPy3W और ये बाकी सारे फोल्डर स्ट्रक्चर आपको मिल जाएंगे। अब आपको सबसे पहला काम क्या करना है, आपको इन्वायरमेंट वेरिएबल में यहाँ तक का path है वो सेट करना है। अब हम ये क्यों करेंगे, ये हम इसलिए करेंगे जिससे हम इस PyPy3 को कहीं से भी अपने सिस्टम में इन्वोक कर सकें। ठीक है, तो चलिए पहला काम करते हैं। पहले हम यहाँ पे आप टाइप कीजिए इन्वायरमेंट, या आप टाइप कीजिए इन्वायरमेंट और यहाँ से आप इसको ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा इन्वायरमेंट वेरिएबल्स पे। तो इस पे क्लिक करने के बाद आप path पे जाएंगे और path पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जितने भी आपके path की सेटिंग्स होंगी वो आपको दिख जाएंगी। अगर आपने पिछले ट्यूटोरियल्स रिफर किए होंगे तो मैंने आपको यहाँ पे path सेट करना बताया था। अब हमें क्या करना है, जिस भी डायरेक्टरी में आपका PyPy आपने इंस्टॉल कर रखा है, एक्सट्रैक्ट कर रखा है, उस डायरेक्टरी तक का path आप यहाँ पे कर देंगे और फिर इसको ओके कर देंगे। ठीक है, तो इससे अब हमारी ये जो PyPy3 की फाइल है हम इसको अपने सिस्टम में कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। चलिए अब हम क्या करते हैं, अब हम कमांड प्रॉम्प्ट में जाते हैं और इसको देखते हैं कि ये हमारा हो चुका है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने दो कमांड प्रॉम्प्ट खोल रखे हैं। देखिए मैं यहाँ पे CPython के डायरेक्टरी में हूँ, लेकिन अगर मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ PyPy3 और ये वर्जन, तो अगर ये सही से हुआ होगा, आप देखिए यहाँ पे दिखा दिया Python 3.6.9 और PyPy का वर्जन क्या है यहाँ पे 7.3.1। ठीक है, तो ये तो हमने ये चेक किया। मैंने ये एक पैरेलल में कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर रखा है। यहाँ पे मान लिया मैं चेक करता हूँ कि Python, यहाँ पे मैं करता हूँ वर्जन, तो देखिए ये हमारा 3.8.5, तो हमारे सिस्टम में दोनों चीजें इंस्टॉल हैं। यहाँ पे Python का भी इंस्टॉल है और यहाँ पे PyPy3 भी इंस्टॉल है। अगर आपने मेरे पुराने ट्यूटोरियल्स को फॉलो किया होगा तो मैंने एक तरीका आपको बताया था कि कैसे आप किसी इम्प्लीमेंटेशन को चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अब अगर मुझे PyPy3 के यहाँ पे इंटरप्रेटर में जाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको टाइप करने का PyPy3।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे आ गए इसके अंदर, और ऐसे मुझे जैसे इसके यहाँ पे इंटरप्रेटर में जाना है तो मैं क्या यहाँ पे टाइप करूँगा, Python. ठीक है, तो हम अब यहाँ पे पहुँच गए। अब देखिए अब मैं यहाँ पे करता हूँ टाइप इंपोर्ट प्लेटफॉर्म और उसके बाद हमें क्या प्रिंट करवाना है, print platform dot Python underscore implementation. ठीक है, तो ये मैंने लास्ट के ट्यूटोरियल में बताया था कि अगर आपको किसी भी Python के इम्प्लीमेंटेशन के बारे में जाननी है तो आप ऐसे कर देंगे तो यहाँ पे प्रिंट कर देगा। देखिए यहाँ पे PyPy आ गया, और सेम चीज अगर मैं यहाँ पे करूंगा तो यहाँ पे CPython आना चाहिए। तो देखिए मैं करूंगा इंपोर्ट प्लेटफॉर्म, फिर यहाँ पे हम प्रिंट करवाते हैं print platform dot Python implementation. ठीक है, तो ये by default CPython use करता है, तो यहाँ पे ये देखिए CPython आ गया। ठीक है, तो I hope अब आपको क्लियर हो गया होगा कि आप कैसे अपने सिस्टम में PyPy3 और Python का CPython दोनों एक साथ कैसे रन कर सकते हैं, एक साथ कैसे चला सकते हैं। अब मैं इसको आपको विजुअल स्टूडियो में करके दिखाता हूँ। तो चलिए अब इसको करके देखते हैं विजुअल स्टूडियो में। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ इंपोर्ट प्लेटफॉर्म। पहले मैं ये यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि हमारा बाय डिफॉल्ट यहाँ पे कौन सा है। तो इंपोर्ट प्लेटफॉर्म मैंने किया और उसके बाद हमें क्या प्रिंट करवाना है, print platform dot Python implementation. ठीक है, क्योंकि अभी मैंने यहाँ पे सिर्फ Python कर रखा है तो यहाँ पे CPython आ जाना चाहिए। ठीक है, तो ये देखिए आउटपुट में हमें CPython आ गया। अब अगर मुझे यहाँ पे PyPy चलाना है तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आप जाइए फाइल में और फाइल में प्रेफरेंसेस में, क्योंकि मैंने यहाँ पे देखिए code runner ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। ठीक है, तो पहले मैं code runner की सेटिंग से आपको चेंज करके दिखाता हूँ और फिर मैं दिखाता हूँ कि कैसे आप इसको विदाउट code runner भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप जाइए फाइल प्रेफरेंसेस और सेटिंग्स में। अब यहाँ पे आपको क्या टाइप करना है, code runner और यहाँ पे एग्जीक्यूटर मैप। ठीक है, तो ये वाली सेटिंग्स होती हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अभी लिखा है Python कौन सा यूज करना है, Python हाइफन यू, मतलब ये Python वाला उठाएगा। ठीक है, अब मुझे यहाँ पे अगर PyPy करना है तो मुझे ये चेंज करना पड़ेगा और इसको मुझे देना पड़ेगा PyPy3। तो अब मैं अगर इसको रन करूंगा तो यहाँ पे PyPy आएगा। ठीक है, क्योंकि हमने वहां पे चेंज कर दिया है। तो ये देखिए अब यहाँ पे PyPy आने लगा। तो ये तो तरीका हो गया जब आप code runner का यूज कर रहे हैं। अगर आपको code runner का यूज नहीं करना है, तो अगर आपको टर्मिनल से करना है तो यहाँ पे अगर आप देखिए टर्मिनल में जाएंगे और डायरेक्टरी करेंगे तो आपको ऐसे फाइल्स पड़ी हैं, ये आपको देखिए मिल जाएंगी। अब मुझे अगर PyPy से इसको रन करवाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, PyPy3 और उसके बाद जो भी हमारी फाइल का नाम PyPy3 tutorial dot py, और अब मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पे देखिए PyPy आ गया। अगर मुझे सेम चीज Python से करनी है तो मैं क्या करूंगा, इसको रन करूंगा Python और फिर फाइल का नाम दूंगा। ये देखिए यहाँ पे CPython आ गया। ठीक है, तो अगर आप code runner का यूज कर रहे हैं तो आपको सेटिंग्स डॉट जेसन में जाके एग्जीक्यूटर मैप में चेंज करनी पड़ेगी सेटिंग्स, और अगर आप टर्मिनल के थ्रू कर रहे हैं तो आप इस टाइप से रन करवा सकते हैं। तो I hope अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आप किसी आईडी में कैसे दो इम्प्लीमेंटेशन को रन कर सकते हैं। चलिए अब दूसरे पार्ट पे आते हैं। दूसरा पार्ट हमारा ये था जहाँ पे हमें ये चेक करना था कि क्या एक्चुअली में PyPy फास्टर होता है CPython से, तो उसको हम एक छोटे से एग्जाम्पल से चेक करके देखते हैं, ठीक है। तो इसको चेक करने के लिए मैं एक मॉड्यूल का यूज करूंगा जिसका नाम है timeit module. तो चलिए, अगर timeit module को हमें अपने प्रोग्राम में यूज करना है तो सबसे पहले हमें उसको इम्पोर्ट करवाना पड़ेगा। ये मैंने लास्ट के tutorial में आपको काफी समझाया था कि अगर आपको किसी मॉड्यूल को अपने प्रोग्राम में यूज करना है तो सबसे पहला स्टेप होता है कि आपको उसको इंपोर्ट करना है, आपको उसको अपने कोड में लाना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे timeit, और अगर आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन कुछ जाननी है तो आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे प्रिंट करवा के देख सकते हैं timeit. तो जैसे आप प्रिंट करवाएंगे आपको बता देगा कि timeit tool for measuring execution time of small code snippet, ठीक है। तो इसमें हम timeit module के एक मेथड का यूज करेंगे। चलिए अब मैं इसको यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ और यहाँ पे भी मैं इसको कर देता हूँ Python, ठीक है। तो अब हमारा ये CPython हो गया। अब हम क्या करते हैं, हम timeit module के एक मेथड का यूज करते हैं, timeit method, ठीक है। तो अब इस मेथड में हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें स्टेटमेंट देना है, मतलब जिस भी कोड का आपको एग्जीक्यूशन टाइम निकालना है आपको सबसे पहले उसको देना है। तो मान लिया मैं एक छोटा सा कोड है टू प्लस थ्री, ठीक है। तो मान लिया ये मेरा एक कोड है, इसका मैं एग्जीक्यूशन टाइम निकालना चाहता हूँ। और दूसरी चीज हम इसमें क्या पास करेंगे, नंबर। अब नंबर क्या होता है, नंबर का मतलब आप कितने टाइम उस कोड को एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं, ठीक है। तो मान लिया मैं कहता हूं कि मैं थाउजेंड टाइम्स, थाउजेंड के टाइम्स ले लेते हैं, चलिए कि थाउजेंड के टाइम्स मान लिया मैं इसको एग्जीक्यूट करवाना चाहता हूं, ठीक है। तो ये मेरा एक छोटा सा एक्सप्रेशन है, छोटा सा मेरा कोड है जिसको मैं थाउजेंड के टाइम्स एग्जीक्यूट करवाना चाहता हूं। अब ये क्या करेगा, जितना भी एग्जीक्यूशन टाइम इसको इतने साइकिल तक रन करने में लगेगा वो मुझे यहाँ पे निकाल के दे देगा, ठीक है। तो मैं अब इसको प्रिंट करवा लूंगा, तो प्रिंट, तो अगर अब मैं इसको रन करूंगा तो देखिए सबसे पहले हमारा इम्प्लीमेंटेशन आ गया CPython, और इसको रन करने में हमें कितना टाइम लगा, 0.02184। तो मैं यहाँ पे कैलसी कर लेता हूँ जिससे हमें टाइम कैलकुलेट करने में आसानी रहेगी। यहाँ पे जब मैंने CPython से रन करवाया तो कितना लगा, 0.021847, ठीक है, इतना टाइम लगा। अब इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ PyPy3, मतलब अब सेम चीज को हम PyPy से रन करवाएंगे और तब देखेंगे कि एग्जीक्यूशन टाइम कितना लगेगा। तो ये मैंने PyPy3 से रन करवाया, यहाँ पे देखिए PyPy आ गया और ये टोटल देखिए कितना कम एग्जीक्यूशन टाइम इसको लगा, ठीक है। तो जो पहले वाला हमने एग्जीक्यूशन टाइम निकाला था उसको अगर मैं इससे डिवाइड कर दूंगा तो हमें ये निकल के मिल जाएगा कि ये कितने टाइम्स है, ठीक है। तो मैं इसको डिवाइड करता हूँ 0.0019863, ठीक है। तो ये देखिए, अब देखिए ये हमारा जो छोटा सा कोड है तो ये देखिए कितना लमसम ये 11 टाइम फास्टर आ गया है, ठीक है। अगर आपका कोई बड़ा सा कोड होगा तो जैसे साइट पे लिखा था कि 4.2 टाइम्स ऑन एन एवरेज होता है, मतलब ऑन एन एवरेज आपको इतने टाइम फास्टर मिलेगा। यहाँ पे ये प्रूफ हो गया जो PyPy इम्प्लीमेंटेशन है वो यहाँ पे 11 टाइम्स फास्ट एग्जीक्यूट करके आपको दे रहा है। अब यहाँ पे आप इसकी साइकिल्स को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आई होप अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आपको अगर किसी कोड का एग्जीक्यूशन टाइम निकालना है तो आप कैसे निकाल सकते हैं। तो आई होप अब आपको ये सब क्लियर हो गया होगा कि आप PyPy को कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकते हैं, कैसे PyPy और CPython को एक साथ चला सकते हैं, कैसे उसको आप किसी एडिटर में यूज़ कर सकते हैं, या अगर आपको कमांड प्रॉम्प्ट से चलाना है तो वहाँ से कैसे चला सकते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। Thanks for watching, bye and take care.